नमस्ते दोस्तों, मैं Dr. Ketan Ranpariya, मैं एक HIV AIDS specialist हूँ। आज हम एक ऐसे सवाल का जवाब देंगे जो मेरे मरीज अक्सर पूछते हैं। HIV medicine tenofovir alafenamide 25 mg, Emtricitabine 200 mg और dolutegravir 50 mg के लिए एमक्यो कंपनी की Spegra Tablet, Mylan कंपनी की Kocitaf Tablet और Aurobindo कंपनी की Dobataf 3 Tablet का इस्तेमाल एक ही है या अलग अलग? आइए इस बारे में विस्तार से जानते हैं। इस वीडियो में मैं इन सवालों के जवाब दूंगा। डॉक्टर HIV medicine का ब्रांड क्यों बदलते हैं? क्या एक HIV medicine brand दूसरे HIV medicine brand से सस्ती या महंगी हो सकती है? क्या HIV treatment में मेडिसिन का ब्रांड बदलना सुरक्षित है? अगर ART दवा का ब्रांड बदल दिया जाए तो क्या करना चाहिए? अगर मुझे पहले वाली दवाई ही पसंद है तो क्या करूं? क्या HIV के इलाज की ART दवाई में सभी ब्रांड की दवाइयां एक जैसा असर करती हैं? क्या HIV की ART दवा बदलने से साइड इफेक्ट्स या असर में कोई फर्क पड़ सकता है? क्या मुझे HIV की ART दवा लेने के तरीके में कोई बदलाव करने की ज़रूरत है? अगर मुझे नई दवा के बारे में और सवाल है तो क्या करूं? और क्या एक ब्रांड की दवा दूसरे ब्रांड से सस्ती या महंगी हो सकती है? इन सभी सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। आप में से कई लोग HIV treatment में Tenofovir Alafenamide, Emtricitabine और dolutegravir का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिन्हें आमतौर पर TafED कहा जाता है। TafED का मतलब Tenofovir Alafenamide 25 mg, Emtricitabine 200 mg और dolutegravir 50 mg। चलिए एमक्यो की Spegra Tablet के उदाहरण का उपयोग करके कंपनी, ब्रांड और दवा के बीच के अंतर को समझते हैं। यहाँ एमक्यो एक दवा की कंपनी है और Spegra एक टैबलेट का ब्रांड है, जिसमें Tenofovir Alafenamide, Emtricitabine और dolutegravir यह तीन प्रमुख दवाई है जो HIV treatment को प्रभावी बनाती है। आइए कुछ और दवाई पर एक नजर डालें। एमक्यो कंपनी की Spegra Tablet, Aurobindo कंपनी की Dobataf 3 Tablet और Mylan कंपनी की Kocitaf Tablet. ये सभी HIV medicine tenofovir alafenamide, Emtricitabine और dolutegravir के मिश्रण से बनी है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये सभी अलग कंपनी की अलग अलग ब्रांड है, लेकिन सभी में एक ही दवाई है, इसलिए सभी दवाई एक जैसे ही काम करेगी और इन दवाओं का असर भी एक जैसा ही होता है। तो क्या आप brand Spegra tablet, Kocitaf tablet और Dobataf 3 Tablet को HIV treatment में अदल बदल कर सकते हैं? जवाब है हाँ, क्योंकि इन सभी ब्रांड में एक ही किस्म की HIV medicine है, Tenofovir Alafenamide 25 mg, Emtricitabine 200 mg और dolutegravir 50 mg।
तो क्या आप एमक्योर, माइलान या औरोबिंदो जैसी कंपनियों की HIV medicine को अदल बदल कर सकते हैं? जवाब है हाँ, जब उनमें एक ही किस्म की दवाई है तो इन दवाओं को अदल बदल किया जा सकता है। मुझे समझ में आता है कि दवा की कीमत एक चिंता का विषय हो सकता है। अगर आप कीमत के कारण ब्रांड बदलने पर विचार कर रहे हैं तो आइए इस पर चर्चा करें। आपके इलाज को और किफ़ायती बनाने के लिए कुछ विकल्प हो सकते हैं। हम इस दवा को न्यूनतम संभव कीमत पर उपलब्ध करा रहे हैं। इस दवा की कीमत जानने के लिए व्हाट्सएप पर इस नंबर पर मैसेज करें। इनमें से सबसे अच्छी दवा कौन सी है? एमक्योर कंपनी की Spegra Tablet, Aurobindo कंपनी की Dobataf 3 Tablet, Mylan company की Kocitaf Tablet. सभी बेहतरीन हैं, सभी बराबर हैं और सभी एक जैसी काम करती है। एक ही दवाएं अलग अलग कंपनियों द्वारा अलग अलग नाम से बेची जा सकती है। डॉक्टर अक्सर दवाई के नाम के आधार पर दवा लिखते हैं। जब आप किसी दूसरे ब्रांड की दवाएं लेने के बारे में सोचें तो याद रखें कि दवाई वही रहती है, बस ब्रांड का नाम अलग होता है। यह आपके लिए एक सस्ता विकल्प हो सकता है। याद रखें, आपकी सेहत मेरी प्राथमिकता है। मैं ये सुनिश्चित करना चाहता हूं कि आप अपनी व्यक्तिगत ज़रूरतों के लिए सबसे प्रभावी, सस्ती और उपयुक्त दवा ले रहे हैं। अगर आपके मन में कोई सवाल या चिंता हो तो बेझिझक मुझसे संपर्क करें। आप व्हाट्सएप पर इस नंबर पर ऑनलाइन बात कर सकते हैं। हम पूरे भारत में HIV उपचार, परामर्श, दवाएं और रियायती दरों पर CD4 और HIV viral load test प्रदान करते हैं। चलिए इन चिंताओं को दूर करते हैं और स्पष्ट जवाब देते हैं। डॉक्टर HIV medicine का ब्रांड क्यों बदलते हैं? कीमत। कुछ ब्रांड की HIV medicine दूसरे ब्रांड की तरह ही होती है, लेकिन काफ़ी सस्ती होती है। आपके डॉक्टर आपके पैसे बचाने के लिए HIV medicine की ब्रांड बदलने की सलाह दे सकते हैं। उपलब्धता। कभी कभी कुछ HIV medicine दवाई किसी कारण से अस्थायी रूप से अनुपलब्ध हो सकता है। आपके डॉक्टर आपकी दवाई को एक उपलब्ध विकल्प से बदल सकते हैं। निश्चिंत रहें, नए ब्रांड में वही दवा होती है और इसका उद्देश्य पहले जैसे ही इलाज करना होता है। क्या एक HIV medicine brand दूसरे HIV medicine brand से सस्ती या महंगी हो सकती है? हाँ, कीमत ब्रांड के आधार पर भिन्न हो सकती है। दवा को सबसे कम कीमत पर प्राप्त करने के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप संदेश भेजें। क्या HIV treatment में मेडिसिन का ब्रांड बदलना सुरक्षित है? हाँ, सभी ब्रांड को सुनिश्चित करना होता है कि उनमें समान दवा और दवाई की प्रमाण हो। उन्हें सुरक्षा और असरकारकता के समान मापदंड को भी पूरा करना होता है। अगर ART medicine का ब्रांड बदल दिया जाए तो क्या करना चाहिए? आप नए ब्रांड की ART medicine ले सकते हैं। अगर आपके मन में कोई सवाल, शंका या समस्या हो तो आप डॉक्टर से पूछ सकते हैं।
अगर मुझे पहले वाली HIV की दवाई पसंद है तो क्या करूं? याद रखें, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आप अपनी दवा को डॉक्टर के बताए अनुसार लें, चाहे ब्रांड कोई भी हो। किसी भी गलतफहमी को दूर करने के लिए डॉक्टर से खुलकर बात करें। अगर आपको ART medicine बदलने के बारे में कोई चिंता या सवाल है तो बेझिझक डॉक्टर से बात करें। क्या HIV के इलाज में इस्तेमाल होने वाली सभी ब्रांड की ART दवाएं एक जैसा असर करती हैं? हाँ, सभी ब्रांडों को एक जैसा असर करना चाहिए क्योंकि उनमें एक ही दवा होती है और उन्हें एक ही स्थिति के लिए निर्धारित किया जाता है। हालांकि दवाई या दवाई की बोतल का कलर और आकार दिखने में अलग हो सकता है, लेकिन इससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। नए ब्रांड की ART दवाई भी पुराने ब्रांड की ART दवाई की तरह ही काम करेगी। क्या HIV की ब्रांड बदलने से साइड इफ़ेक्ट्स या असर में कोई फ़र्क पड़ सकता है? आमतौर पर इससे दवा के असर या साइड इफ़ेक्ट्स में कोई खास फ़र्क नहीं पड़ता है। क्या मुझे HIV की ART दवा लेने के तरीके में कोई बदलाव करने की ज़रूरत है? सामान्य तौर पर आपकी दवाई का ब्रांड चाहे जो भी हो, दवा लेने के लिए समान निर्देशों का पालन करना चाहिए। अगर मुझे नई दवा के बारे में और सवाल हो तो क्या करूं? बेझिझक डॉक्टर से संपर्क करें अगर आपके मन में नई दवा के बारे में कोई सवाल या चिंता है। वे ये सुनिश्चित करने में आपकी मदद करने के लिए हैं कि आपका इलाज प्रभावी और सुरक्षित हो। क्या एक ब्रांड की दवा दूसरे ब्रांड से सस्ती या महंगी हो सकती है? हाँ, कीमत ब्रांड के आधार पर अलग-अलग हो सकती है। दवा को सबसे कम कीमत पर प्राप्त करने के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप संदेश भेजें। याद रखें, ज्ञान ही शक्ति है। आप इलाज के बारे में जितना अधिक समझेंगे, अपनी सेहत को मैनेज करने में उतना ही आत्मविश्वास महसूस करेंगे। देखने के लिए धन्यवाद। HIV AIDS पर और भी जानकारी भरे वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और सबसे महत्वपूर्ण बात, अपना ख्याल रखें। मैं HIV AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya पिछले सत्रह सालों में बारह हजार से भी अधिक पेशेंट का कंसल्टेशन कर चुका हूं। ये चैनल HIV के एक्सपर्ट डॉक्टर द्वारा संचालित है और यहाँ पर जानकारी विज्ञान के आधार पर दी जाती है। लेकिन याद रखिए, समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। यहाँ पर कई बातें एक आम जानकारी के लिए है। कभी भी किसी भी किस्म की जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले HIV AIDS specialist doctor से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। हमारा मिशन है HIV पॉजिटिव को स्वस्थ और संपूर्ण जीवन देना, और हमारा विजन है श्रेष्ठ इलाज के साथ HIV के बारे में पर्याप्त समझ देना।
याद रखें, आज के समय में, में दुनिया में किसी भी देश में कोई भी डॉक्टर या कोई भी इंसान आपको HIV फ्री नहीं कर सकता, आपका HIV नहीं मिटा सकता। ऑनलाइन, इन क्लिनिक, न्यूज़पेपर या तो किसी भी माध्यम से HIV की कोई ऐसी जाहिरात या तो एडवर्टाइजमेंट करता है कि हम आपका HIV मिटा देंगे, तो याद रखिए वह एक झूठ है, फ्रॉड है या धोखा है। आज के समय में वह चाहे कोई भी माध्यम हो, आयुर्वेदिक, homeopathy, herbal medicine, gene therapy, allopathy या कोई भी साइंस किसी भी तरह से HIV नहीं मिटा सकता। इसलिए HIV मिटाने के चक्कर में आप अपना स्वास्थ्य, समय और संपत्ति तीनों का नुकसान कर सकते हैं। इसीलिए HIV को मिटाने की लालच।